हेलो एंड वेलकम बैक गाईज दोस्तों क्या आप भी कुछ इस प्रकार से निव ट्रेंडिंग ए आई पिक्चर जनरेट करना चाहते हो जो कि इस समय यूटूब और इस्टाग्राम पर बहुत ही तेजी से बारल हो रही है तो दोस्तों आज का जै वीडियो है आपन तक जिरूर देखे गाएंड यदि आप हमारे चनल पर नए हो हमारे चनल को सस्क्राइब जूरू कर दिजेगा तो चलिए दोस्तों चलते हैं वीडियो की और तो दोस्तो simply आपको play store application को कर लेना है open जैसे ही आप open करोगे आपको यहाँ पर सर्चबार को कर लेना है select सर्चबार को select करने के बाद आपको यहाँ पर bing टाइप करके इसको कर लेना है search और आपको यहाँ पर bing वाले application को कर लेना है select जैसे ही आप bing वाले application को select करोगे उसके बाद आपको यहाँ पर bing वाले application को install करके कर लेना है open तो आप देख सकतो दोस्तो हमने bing वाले app को पहले से ही install करके रखा है तो मैं simply इस app को कर लेता हूँ open जैसे ही आप Open करोगे उसके बाद आपको यहां पर कुछ ऐसा इंटरफेश देखने को मिल रहा होगा उसके बाद आपको नीचे की तरफ Apps वालज उप्षन को कले ना है Select Apps वालज उप्षन को Select करने के बाद आपको नीचे की तरफ इस्टोल डाउन करना है और आपको यहाँ पर image creator वाले option को कर लेना है select image creator वाले option को select करने के बाद यदि आप bing वाले app में पहली बार आ रहे हो तो आपको इसमें एक gmail id लोगिन करके account create कर लेना है यदि आप से account create करते नहीं बनता है तो हमारे description box में एक video का link दिया हुआ है तो आप उस video को देखकर microsoft bing में account create कर लेजेगा जैसे ही आप account को create कर लोगे उसके बाद आपको यहाँ पर prompt को type कर देना है या फिर paste कर देना है आपको simply यह वाला prompt हमारे telegram channel पर मिल जाएगा तो आप simply उसी prompt को यहाँ पर type कर दीजिए फ्रॉम्ट को type करने के बाद आपको यहाँ पर your name को कर देना है cut और आप जिस भी नाम से trending AI picture generate करना चाहते हो तो आपको उसी नाम को यहाँ पर कर देना है type उसके बाद आपको नीचे की तरफ create value option को कर लेना है select create value option को select करने के बाद आपको यहाँ पर थोड़ा सा बेट कर लेना है जिससे की हम जो trending AI picture generate कर रहे है वह यहाँ पर अच्छी तरह से create हो जाए तो आप देख सकते दोश्तों हमारे सामने यहाँ पर 4 image अच्छी तरह से create हो के आ चुकी है तो आपको यहाँ पर किसी भी image को कर लेना है select और आपको यहाँ पर 3 dot को कर लेना है select 3 dot को select करने के बाद आपको download value option को कर लेना है select जैसे ही आप download value option को select करोगे उसके बाद आपके phone की gallery में यह वाला trending AI picture सेब हो जाएगा तो दोस्तों मिलते हैं किसी नई topic के साथ किसी नई photo editing वीडियो में तब तक के लिए बाई बाई